हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने क्लाइंट के फेसबुक एड्स अकाउंट का एक्सेस कैसे ले सकते हैं, या फिर आप किसी भी पर्सन के यानी कि किसी भी दूसरे एड अकाउंट का जो एक्सेस है वो कैसे ले सकते हैं ताकि आप उसके अकाउंट से अपने फेसबुक आईडी है उससे आप ऐड चला पाएँ। जैसे कि मान लीजिए मेरा फेसबुक अकाउंट है परविंदर नाम से और मैं किसी दूसरे पर्सन के लिए यानी कि वो मेरा क्लाइंट है या फिर मेरा फ्रेंड है या फिर कोई अदर बिजनेस है, उसके लिए अगर मैं ऐड रन करना चाहता हूं तो मेरे पास में दो तरीके हैं ऐड अकाउंट का एक्सेस लेने के लिए। सबसे पहला तरीका कि आप उससे उसकी फेसबुक आईडी यानी कि लॉगिन डिटेल्स आप ले लीजिए और उसकी आईडी को अपने ब्राउज़र के अंदर लॉगिन कीजिए और कंप्लीट जो एक्सेस है आप वहां से यूज़ कीजिए और उनसे आप ऐड अकाउंट यानी कि एक आप कंप्लीट आईडी उसकी यूज़ करें, सामने वाला जो भी आपका क्लाइंट है उसकी आईडी यूज़ करें। जो दूसरा तरीका है वो है कि हम जो फेसबुक अकाउंट है अपने फेसबुक अकाउंट के अंदर उसका जो एक्सेस है वो हम अपने फेसबुक अकाउंट के अंदर ले लेते हैं, यानी कि अपनी जो आईडी है उसको हम ऐड कर लेते हैं वहाँ पर। तो इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हो सकती हैं अगर आप फर्स्ट टाइम ये एक्सेस वगैरह का जो कॉन्सेप्ट है ये समझ रहे हैं तो। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आप किसी भी पर्सन के एड अकाउंट या फिर आपका क्लाइंट है उसके एड अकाउंट का एक्सेस लेना चाहते हैं तो आपको दो एक्सेस लेने पड़ेंगे। एक तो है हमारा फेसबुक पेज का एक्सेस और दूसरा है एड अकाउंट का एक्सेस। यानी कि आपको सबसे पहले जो आपका फेसबुक पेज है यानी कि जो क्लाइंट का फेसबुक पेज है आप उसको बोलिए कि आपका जो फेसबुक पेज है उसके सेटिंग्स में जाइए और आप जो आपका अकाउंट है आप उससे एक्सेस ले सकते हैं। दूसरा जो एक्सेस है वो है पर्सनल एड अकाउंट या फिर बिजनेस एड अकाउंट, यानी कि एड अकाउंट का एक्सेस। जो फेसबुक पेज है उसके थ्रू हमारा एड रन होगा, यानी कि जहां पर भी हम एड रन करेंगे तो हमारा जो पेज है वो ऑडियंस को दिखाई देगा। और जहां से हम एड रन करेंगे यानी कि जो भी एड अकाउंट है उससे हम एड रन करेंगे तो वहां पर उसका जो क्लाइंट का बिजनेस एड अकाउंट है या फिर पर्सनल एड अकाउंट है वो वहां पर दिखाई देगा या फिर उससे आप रन करेंगे। तो इन दोनों चीज़ों को हम प्रैक्टिकली समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फेसबुक पेज के एक्सेस की। तो फेसबुक पेज का जो एक्सेस है वो काफ़ी आसान है। जैसे ही आप अपना फेसबुक पेज ओपन करते हैं या फिर क्लाइंट अपना फेसबुक पेज ओपन करता है तो यहाँ पर कुछ ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देगा। लेफ्ट साइड के अंदर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा। सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें पेज रोल का एक ऑप्शन दिखाई देता है। पेज रोल के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही पेज रोल के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर जो सभी पेज रोल है वो यहाँ पर आ जाते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पेज है ये बिजनेस मैनेजर के अंडर बना हुआ है, इसलिए यहाँ पर जो पेज ओनर है ये मैंने बिजनेस मैनेजर बना रखा है, तो ये बिजनेस मैनेजर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और जो मेरी पर्सनल आईडी है यानी कि परविंदर लांबा, ये यहाँ पर एडमिन है। अगर आपको अपनी आईडी ऐड करनी है तो यहाँ पर अपने फ्रेंड की नाम या फिर ईमेल आईडी। जैसा कि यहाँ पर लिख रखा है टाइप ए नेम और फ्रेंड्स ईमेल आईडी। तो यहाँ पर आपको अपने फ्रेंड की नाम या फिर आपको ईमेल आईडी यहाँ पर ऐड करनी है। जो भी आपका फ्रेंड है उसकी आप ईमेल आईडी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जिसका भी आपको ऐड करना है तो आप यहाँ पर डालेंगे और उसको आप यहाँ पर बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं ये अकाउंट डालता हूँ और उसके बाद में आपको रोल चूज़ करना है। तो रोल मोस्टली यहाँ पर काफ़ी सारे रोल हैं, एडमिन का है, एडिटर का है, मॉडरेटर का है, एडवर्टाइजर का है, एनालिस्ट का है या फिर कस्टम रोल है। तो जनरल केस में आप जो एडिटर का रोल है, अगर मान लीजिए आप किसी को अच्छे से ट्रस्ट नहीं करते हैं तो आप एडिटर का रोल दे सकते हैं, या फिर अगर आप कंप्लीट ट्रस्ट करते हैं तो आप एडमिन का रोल दे सकते हैं। एडमिन और एडिटर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ एक छोटा सा डिफरेंस है, वो है कि जो एडमिन है वो दूसरे लोगों को भी एक्सेस दे सकता है और जो एडिटर है वो एक्सेस नहीं दे सकता। तो मोस्टली केसेस के अंदर आप एडमिन का एक्सेस ले सकते हैं या फिर आप एडिटर का एक्सेस ले सकते हैं। एडिटर का एक्सेस लेने के अंदर आपको थोड़ी सी दिक्कत ये हो सकती है कि कुछ चीज़ें हैं जिनका एक्सेस आपको नहीं मिलेगा और उसके लिए आपको बार-बार क्लाइंट को बोलना पड़ेगा, जिससे कि आप भी परेशान होंगे और वो भी परेशान होगा। तो इस केस के अंदर आप एडमिन का एक्सेस लीजिए और यहाँ पर आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको या फिर आपके क्लाइंट को पासवर्ड ऐड करना है। आप उनको बोल सकते हैं कि आप यहाँ पर अपना पासवर्ड डालिए, सबमिट कीजिए। जैसे ही वो पासवर्ड डाल के सबमिट करेगा तो यहाँ पर जो एक्सेस है वो सामने वाले पर्सन को मिल जाएगा और वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो ये तो था हमारा फेसबुक पेज का जो एक्सेस है वो हमने ले लिया। अब बारी आती है Ad account का, Facebook Ad account का एक्सेस हम कैसे लेते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ को समझने से पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी। यहाँ पर जो Ad account है वो दो तरह के होते हैं, पर्सनल Ad account और दूसरा है बिजनेस Ad account. इन दोनों के बारे में जो कंप्लीट डिफरेंस है वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के अंदर बताया है, या फिर आप हमारी फेसबुक प्लेलिस्ट की, फेसबुक एड्स की जो प्लेलिस्ट है आप उसको वॉच कर सक देख सकते हैं, उसके अंदर सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप मैंने बताई है। तो यहाँ पर मैं ब्रीफ में आपको बता देता हूँ, जो पर्सनल Ad account है, जब भी हम फेसबुक यूज़ करते हैं, जैसे कि मान लीजिए मेरा फेसबुक अकाउंट है, जब भी हम फेसबुक यूज़ करते हैं तो यहाँ पर जैसे ही हम यहाँ पर नाइन डॉट्स के ऊपर क्लिक करके जाते हैं या फिर हम डायरेक्ट Facebook एड्स मैनेजर के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर हमारा एक पर्सनल Ad account बन जाता है। वो होता है हमारा पर्सनल Ad account, यानी कि किसी भी पर्सनल पर्पज से या फिर हम अपने पर्सनल प्रोजेक्ट के लिए अगर एड रन करना चाहते हैं तो हम पर्सनल Ad account से रन कर सकते हैं। और दूसरा आता है हमारा बिजनेस Ad account. उसके लिए आपको सबसे पहले आपको बिजनेस मैनेजर बनाना है और बिजनेस मैनेजर के अंदर आपके Ad account बनते हैं। बिजनेस मैनेजर और बिजनेस मैनेजर का जो अकाउंट है और बिजनेस मैनेजर का Ad account है वो कैसे बनाते हैं, उसकी जो वीडियो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, आप उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। पर्सनल Ad account है वो सिर्फ हम एक ही बना सकते हैं, लेकिन जो बिजनेस मैनेजर का अकाउंट है वो हम मल्टीपल बना सकते हैं। इसके साथ ही एक बिजनेस मैनेजर के अंडर मल्टीपल Ad account भी हो सकते हैं, जैसा कि आप मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो पर्सनल Ad account है उसका हम एक्सेस कैसे देंगे।
तो यहाँ पर मैंने एक्सेस पेज का एक्सेस दिया, उसके बाद में हम आते हैं Ad account के ऊपर। Ad account के ऊपर आने के लिए आपको Facebook dot com slash ads manager open करना है। यहाँ पर आपका जो पर्सनल Ad account है डायरेक्टली वो ओपन होगा। अगर आपको मल्टीपल Ad account है क्लाइंट के पास में या फिर आपके पास में और किसी को आप एक्सेस देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करके जो आपका नेम है यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर Ad account का एक्सेस, जो भी Ad account का एक्सेस आपको देना है उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और वो Ad account यहाँ पर ओपन हो जाएगा और उसका एक्सेस आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम आते हैं। अब एक्सेस देने के लिए आपको ऑल टूल्स यानी कि हैमबर्गर आइकन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो Ad account सेटिंग्स इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम Ad account सेटिंग्स के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर जो हमारे Ad account की सेटिंग है यानी कि पर्सनल Ad account की, अगर आपने बिजनेस मैनेजर का सिलेक्ट किया है तो आपकी बिजनेस मैनेजर की Ad account जो सेटिंग्स है वो यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। तो हमारा पर्सनल Ad account का जो सेटिंग्स है वो ओपन हो चुकी है। Ad account रोल, यहाँ पर Ad account role open है। ऐड पीपल के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो आपका फ्रेंड है यानी कि जिसको भी अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका फ्रेंड होना ज़रूरी है। सबसे पहले आप उसको अपने फेसबुक आईडी में आइए और अपने फ्रेंड एज ए फ्रेंड आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर उसको आपको टाइप करना है और अपना जो फ्रेंड है उसका नाम आप यहाँ पर टाइप कीजिए और जो भी एक्सेस आप देना चाहते हैं, Ad account एडमिन का है या फिर Ad account एडवर्टाइजर का है या फिर एनालिस्ट का है। एडवर्टाइजर के अंदर जो भी ऐड जो पर्सन है वो Ad account को एडवर्टाइज कर सकता है, ऐड बना सकता है, लेकिन वो पेमेंट नहीं कर सकता। इसके साथ ही जो Ad account एडमिन है वो सारी चीज़ें कर सकता है और जो एनालिस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ ऐड को देख सकता है यानी कि एनालाइज कर सकता है। वो ना तो ऐड बना सकता है, ना ही वो पेमेंट वगैरह ऐड कर सकता है, ना ही किसी रोल को ऐड कर सकता है। तो अगर आप मोस्टली केसेस के अंदर आप Ad account एडमिन का एक्सेस लीजिए, क्योंकि फिर से आपको वही काफ़ी सारे जो एक्सेस हैं वो Ad account एडवर्टाइजर के पास नहीं होंगे, तो उनके लिए आपको बार बार आपका जो क्लाइंट है उसको बोलना पड़ेगा। तो इसलिए आप स्टार्टिंग के अंदर ही Ad account एडमिन का जो रोल है वो चूज़ कीजिए और कन्फर्म के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप कन्फर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो रोल है वो असाइन हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर कन्फर्म करता हूँ तो यहाँ पर जो Ad account का रोल है वो यहाँ पर ऐड हो जाता है। जैसे हम क्लोज करेंगे तो ये पर्सन यहाँ पर ऐड हो चुका है। इसको रिमूव करना है तो आप रिमूव यूजर के ऊपर क्लिक कीजिए और इसको आप इजीली रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये जो एक्सेस था ये हमने देखा पर्सनल Ad account के अंदर हम कैसे एक्सेस लेते हैं। वहीं पर अगर आप बिजनेस Ad account के अंदर एक्सेस लेना चाहते हैं तो आपको ऑल टूल्स का जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करना है और बिजनेस सेटिंग्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम बिजनेस सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे मल्टीपल जो भी आपने बिजनेस मैनेजर के अकाउंट बनाए हैं वो यहाँ पर आपके दिखाई देंगे। जैसे कि मेरे पास में पांच बिजनेस मैनेजर के अकाउंट आ रखे हैं, जिनमें से दो मेरे पर्सनल हैं और तीन कंपनी अकाउंट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग अकाउंट यहाँ पर आ रखे हैं। अगर आपको नया बिजनेस मैनेजर यानी कि आपको नया बिजनेस मैनेजर का अकाउंट बनाना है तो आप क्रिएट बिजनेस के ऊपर क्लिक करके अकाउंट बना सकते हैं। इसके बारे में ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। यहाँ पर आप जिस भी बिजनेस मैनेजर के अंदर जो एड अकाउंट आपका बना हुआ है उसका एक्सेस अगर आप देना चाहते हैं तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं जो प्रविंदर लांबा के अंदर एक एड अकाउंट बना हुआ है, दो पेज हैं और चार हमारे यहाँ पर पीपल ऐड हैं। एक यहाँ पर जो माई जर्नी गाइड है, एक हमारा एड अकाउंट है, एक पेज है और तीन पीपल हैं। तो यहाँ पर जो प्रविंदर लांबा के अंदर एक एड अकाउंट है यानी कि बिजनेस मैनेजर, ये हमारा क्या है, बिजनेस मैनेजर, हमारा पर्सनल एड अकाउंट नहीं है ये। तो इसको मैं ओपन करता हूँ। इसके ऊपर हमें क्लिक करते ही ये जो हमारा बिजनेस है ये सिलेक्ट हो जाएगा और इसकी सेटिंग्स के अंदर हम आ जाएंगे। अगर आप डायरेक्ट जो ये सेटिंग्स वाला जो ऑप्शन है इसको ओपन करना चाहते हैं तो आपको business dot Facebook dot com slash settings इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और आप यहाँ पर चले जाएंगे। ये हमारा क्या था, बिजनेस मैनेजर के अंदर हम आ चुके हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा है बिजनेस मैनेजर सिलेक्ट है, आप यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर हम पीपल के अंदर आ चुके हैं। अब मान लीजिए अगर आप पेज का एक्सेस देना चाहते हैं, यहाँ से क्या है सारी चीज़ें, बिजनेस मैनेजर का बेनिफिट ये है कि आप यहाँ से सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, वो भी एक ही जगह से। आपको जो भी एक्सेस देना है आप यहाँ से एक्सेस दे सकते हैं। तो बिजनेस मैनेजर का जो ट्यूटोरियल है वो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, वो आप देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, जो एड अकाउंट है उसका एक्सेस हमें देना है। तो एड अकाउंट यहाँ पर हमारा जो एक एड अकाउंट है ये आप देख सकते हैं, my blog Mantra, इसका एड अकाउंट का एक्सेस देने के लिए अगर हम यहाँ पर ऐड पीपल के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक ही नाम आता है, हम यहाँ पर नाम और ऐड नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर यूजर के अंडर जो पीपल का ऑप्शन है यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आप किसी भी पीपल को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं ऐड कर लेता हूँ, तो यहाँ पर हमने ऐड किया। उसके बाद में हम ऐड करते हैं एडमिन एक्सेस, यानी कि जो भी एक्सेस आपको देना है, एम्प्लॉय एक्सेस या फिर आपको एडमिन एक्सेस देना है, तो उसी लेवल का एक्सेस आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर मैं एडमिन एक्सेस देता हूँ। उसके बाद में हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम यहाँ से भी एक्सेस दे सकते हैं और बाद में ऐड करने के बाद में भी हम एक्सेस दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा न्यू पेज एक्सपीरियंस है, उसके बाद में हम क्लासिक पेज एक्सपीरियंस के ऊपर क्लिक करते हैं। जिस भी पेज का आपको एक्सेस देना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे कि मान लीजिए अगर मैं दो पेज का एक्सेस देना चाहता हूँ, कौन से क्या एक्सेस देना है, ये मैंने यहाँ पर सेट सेलेक्ट किया, यानी कि पेज हमने सेलेक्ट किए और पेज का एक्सेस हमें क्या देना है आप यहाँ पर देख सकते हैं। फुल कंट्रोल का मतलब है मैनेज पेज, अगर आप व्यू परफॉर्मेंस का है, ऐड का देना चाहते हैं, सेंड मैसेज का देना चाहते हैं, यानी कि अलग अलग एक्सेस आप यहाँ पर दे सकते हैं। या फिर आप ज़रूरी नहीं यहाँ पर आप एक्सेस दें, इनको आप हटा भी सकते हैं। सेम आप ऐड अकाउंट का एक्सेस यहाँ से आप दे सकते हैं, जिस भी ऐड अकाउंट का आपको एक्सेस देना है, मैनेज ऐड अकाउंट, और हम यहाँ पर कैटालॉग के अंदर आएंगे, जो भी आप यहाँ पर एसेट है फेसबुक के उनके एक्सेस आप यहाँ पर दे सकते हैं।
तो हमने फिलहाल के लिए ऐड अकाउंट का एक्सेस देना है, तो हमने ऐड अकाउंट को चूज़ किया और इनवाइट के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम इनवाइट करेंगे तो सामने वाले की जो ईमेल आईडी है उसके ऊपर इनविटेशन चला जाएगा और जैसे ही वो बंदा यहाँ पर ऐड करेगा तो यहाँ पर वो आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वेरिफिकेशन यानी कि बिजनेस एडमिन हमने इसको बना दिया है और यहाँ पर जो वेरिफिकेशन है वो अभी पेंडिंग है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो हमारा अब हम आते हैं ऐड अकाउंट्स के ऊपर। जैसे हम ऐड अकाउंट के ऊपर आए, अभी तक जो एक्सेस है वो एक्सेप्ट नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो ईमेल आईडी है वो वेरीफाई नहीं हुई है। तो सेम यही तरीका है। अब अगर मान लीजिए पर्सन यहाँ पर वेरीफाई कर देता है तो उसके बाद में आप ऐड अकाउंट या फिर पेज या फिर किसी भी चीज़ का एक्सेस, यानी कि आपके बिजनेस मैनेजर के अंदर किसी भी चीज़ का आप एक्सेस दे सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है ये तीनों चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको समझ में नहीं आती हैं तो आप दोबारा इस वीडियो को देखिए, या फिर आप जो कमेंट के अंदर मेरे को जो भी इश्यू आता है आपका वो कमेंट के अंदर ज़रूर बताइए, या फिर आप इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा कि आपका जो इश्यू है वो सोल्व हो। तो अगर आप क्लाइंट से एक्सेस लेना चाहते हैं या फिर आप किसी को एक्सेस देना चाहते हैं तो उनके साथ में आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।